सो गाइज एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो इस वीडियो में आपको instagram reels का एक ऐसा कमाल का ट्रिक बताऊंगा जिसके थ्रू आप instagram पे HD में वीडियो या फोटो पोस्ट कर सकते हो। क्योंकि आए दिन आप instagram reels पे या instagram पे देखते होंगे कि किसी किसी का फोटो या वीडियो फुल HD में होता है, तो आप ऐसा सोचते होंगे कि शायद इसके पास आईफोन है इसलिए HD में अपलोड किया है। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि जिसके पास आईफोन हो वही HD में अपलोड करे, एंड्रॉयड वाले भी कर सकते हैं। बस एक ऑप्शन होता है, उस ऑप्शन को ऑन करना पड़ता है जो कि बाय डिफॉल्ट ऑफ रहता है। अब यहाँ पे बात आती है कि हम instagram reels पे या instagram पे HD में फोटो या वीडियो अपलोड करके क्या करें, इसका क्या फायदा है। तो देखो बहुत फायदा है। अगर आप instagram reels क्रिएटर हो या instagram पे अपने फोटोज वगैरह डालते हो तो अगर आपका HD में नहीं रहेगा ना तो ज़्यादा लोग नहीं देखेगा, धुंधलापन रहेगा या थोड़ा बेकार टाइप का, तो लोग बोलेगा हटाओ यार कितना फालतू चीज़ अपलोड कर दिया है। लेकिन वही चीज़ अगर HD में रहेगा ना तो लोग थोड़ा सा अट्रैक्ट होते हैं तो उस वीडियो को देखता है। तो वॉच टाइम आपका जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा आपका वीडियो वायरल होगा या फोटो वायरल होगा। इसलिए आपको जो है अपना पोस्ट यानी कि instagram reels का वीडियो या instagram पे फोटो HD में अपलोड करना चाहिए। और इसके लिए कुछ नहीं करना, बस एक ऑप्शन को ऑन कर देना है और आपका काम हो जाएगा। तो चलो बिना देरी किए सीधे चलते हैं instagram पे और उस ट्रिक के बारे में जानते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपको ट्रिक अगर पसंद आ जाए तो लास्ट में एक कमेंट भी कर देना। तो सबसे पहले आपको instagram पे जाना है, तो मैं instagram पे आ गया। फिर अपने प्रोफाइल पे आपको आना है, यहाँ पे प्रोफाइल का आइकन है, इसके ऊपर क्लिक करो और कुछ इस तरह से आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखो थ्री डैश का एक ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे एक सेटिंग्स का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और फिर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा अकाउंट का, तो इस अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, भतेड़े ऑप्शन है, यहाँ पे आपको घबराना नहीं कि किसके अंदर जाना, मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पे देखो एक सेलुलर डेटा का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, सेलुलर डेटा यूज का, शेयरिंग टू अदर ऐप्स के नीचे देख रहे हो ना, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखो ये ऑप्शन ऑफ है, इसे अगर ऑन कर दोगे डेटा सेवर को तो इसमें क्या होगा कि आपको instagram reels पे जितने भी HD वीडियोस दिखाते हैं जिसकी वजह से आपका जल्दी से डेटा खत्म हो जाता होगा, तो इसे ऑन कर देने के बाद क्या होता है कि वो डेटा जो है कम खत्म होगा और HD में वीडियो नहीं दिखाया जाएगा। फॉर एन एग्जाम्पल कि जब आप यूट्यूब पे कोई वीडियो देखते हो तो वहाँ पे ऑप्शन रहता है आपको सेलेक्ट करने का कि आप HD में देखना चाहते हो 480 में या 360 में या 240 में या 144 में, तो वो पिक्सल आप खुद सेलेक्ट करके वीडियो को देख लेते हो, तो इससे आपका डेटा कम खत्म होता है। लेकिन यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट रहता है, अगर आपका ये ऑफ है तो मतलब HD में ही वीडियो दिखाएगा, जिसकी वजह से आपका डेटा बहुत तेज़ी से ख़त्म होता होगा। तो आप में से कितने बंदे ऐसे हैं जिसका डेटा जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता है instagram reels देखने की वजह से, हमें कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि मेरा बहुत बार ख़त्म हुआ है। तो देखो इसे अगर ऑन कर दोगे तो आपको HD में वीडियो नहीं दिखाया जाएगा।
तो इस तरह से आपका डेटा कम खत्म होगा। लेकिन अगर आपको HD में वीडियो को अपलोड करना है, instagram reels पे या HD में फोटो अपलोड करना है, तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो डेटा सेवर को ऑन करना है ताकि ये ऑप्शन हाईलाइट हो जाए। अब इसके ऊपर देखो बाय डिफॉल्ट हमारा वाईफाई ओनली किया हुआ है। अब आपको क्या करना है कि हाई रेजोल्यूशन मीडिया में यहाँ पे सेलुलर डेटा प्लस वाईफाई का जो ये ऑप्शन है थर्ड नंबर का, इस पे क्लिक कर देना है। फिर आपको बैक करना है और डेटा सेवर को ऑफ कर देना है। तो यहाँ पे देखो सेलुलर डेटा और वाईफाई ही रह गया। तो इससे क्या होगा कि जब भी आप अब आप कोई पोस्ट को अपलोड करोगे तो वो HD में पोस्ट होगा और काफ़ी अच्छा आपका वीडियो पे व्यूज लाइक्स आएगा एंड अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिलेगा। और इसे ऑन कर दोगे तो भैया आपको पता ही है कि आपका जो है डेटा कम खर्च होगा और आपको जो है फुल HD में वीडियो नहीं शो होगा। तो देख लेना आप अपने हिसाब से इसे ऑन या ऑफ कर देना, मैं ऑफ करके रखता हूँ। तो बस यही सेटिंग था। तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल सा ट्रिक था और बाय डिफॉल्ट ये वाईफाई किया हुआ रहता है, इसलिए सेलुलर डेटा भी उसमें डाला जाता है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि आप जब भी आप वीडियो फोटो अपलोड करोगे तो वो HD में होगा, आप ट्राई करके देख लेना। तो आपको अगर ट्रिक समझ में आ गया हो तो एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाला कोई भी इस तरह का इंटरेस्टिंग ट्रिक आपसे मिस ना हो सके। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग ट्रिक में, तब तक के लिए बाय बाय।